sushant singh rajput ड्रग्स मामले में NCB ने एक बार फिर से सुशांत के इर्द गिर्द वाले लोगों को घेरना शुरू कर दिया है। सिद्धार्थ पिठानी ऑलरेडी NCB की गिरफ्त में है। इसके अलावा नीरज और केशव जो सुशांत के नौकर थे, उन्हें भी समन भेजा गया है। ऐसा NCB ने इस वक्त इसलिए किया है क्योंकि NCB को कुछ डिलीटेड डेटा जो है वो हासिल हुए हैं, कुछ नई Chat सामने आई है। साहिल शाह करके जो एक बंदा था जिसके बारे में कहा गया था कि वो सुशांत के मलाड वाले फ्लैट में उनका पड़ोसी है और दुबई से वो ये ड्रग रैकेट चलाता है, उसकी शक्ल किसी ने नहीं देखा है और उसकी जो वाइफ है वो खुद एक इंडस्ट्री की एक्ट्रेस है, उससे भी कुछ बयान और कुछ खुलासे सामने आए हैं, जिसके बाद NCB ने ये छानबीन शुरू की है। अब कहा जा रहा है कि Rhea chakravarty जो ऑलरेडी ड्रग्स मामले में दो महीने की सजा काट चुकी है, जिनके ऊपर sushant singh rajput के फैमिली वालों ने केस किया हुआ है, उन्हें सुशांत की डेथ में एक अक्यूज बनाया हुआ है, उनको भी NCB फिर से समन करेगी क्योंकि Rhea के खिलाफ भी कुछ नई चैट्स NCB को हासिल हुई है। NCB अब नीरज, केशव, सिद्धार्थ पिठानी को Rhea chakravarty के सामने बिठाकर सबसे आमने सामने पूछताछ करना चाहती है क्योंकि सबके स्टेटमेंट्स अलग-अलग आ रहे हैं। आपको बता दें कि ये सभी वो लोग थे जो sushant singh rajput की हर रोज की जिंदगी का हिस्सा थे। Rhea chakravarty पिछले एक डेढ़ साल से सुशांत के साथ रह रही थी और सुशांत की डेथ के पांच दिनों पहले ही Rhea सुशांत का घर छोड़कर चली गई थी। उसके बाद नीरज, केशव और सिद्धार्थ पिठानी सुशांत के साथ रह रहे थे और पिठानी वो शख्स है जिसने sushant singh rajput की डेथ के बाद उनकी बॉडी को सबसे पहले पंखे पर लटके हुए देखा, उनका ऐसा दावा है। तो यही कारण है कि ड्रग्स मामले की जो पूछताछ है वो एक बार फिर से तेजी पकड़ती नजर आ रही है और, और भी बड़े नाम के खुलासे अब हो सकते हैं।